दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे एलियन्स की कुछ बहतरीन हॉरर फिल्मों के बारे में ये कहानी हैं बैरेट परिवार की जिनके घर में एक दिन अचानक से रहस्य में घटनाय घटनी शुरू हो जाती हैं और फिर पता चलता है के इन रहस्य में घटनाओं के पीछे एलियन्स का हाथ है जो इस परिवार के बच्चों को अगवा करना चाहते हैं ये फिल्म एलियन्स के बारे में बनाई गई एक बहुत अच्छी हॉरर फिल्म है जो आपका मनोरंजन जरूर करेगी एक घने जंगल में रेस्क्यू मिशन पर गए कुछ अमेरिकन कमांडोज का सामना दूसरी दुनिया के एक एलियन योद्धा से होता है और प्रेडेटर नाम का ये खुंखार एलियन एक एक करके इन अमेरिकन सैनिकों को अपना शिकार बनाता है इस फिल्म में हॉलिवूड के सुपर स्टार अर्नौल्ड स्वार्जनेगर मुख्य भूमिका में नजर आएंगे प्रेडेटर ये फिल्म हॉरर होने के साथ साथ एक बहुत ही रोमांचक फिल्म है जो आखरी सीन तक आपका मनोरंजन जरूर करेगी एलियन 1980 के दशक में बनी एलियन नाम की ये फिल्म उस वक्त की एक सूपर हिट फिल्म थी इस फिल्म में जीनो मॉर्ट नामक एलियन्स की एक प्रजाती को दिखाया गया है जो किसी पैरसाइट की तरह इंसानों का इस्तमाल करती है एलियन्स नामक Hit सिरीस की ये पहली film थी बाद में जिसके कैन सीक्वल्स बनें और फिर Promethies और एलियन कविनन्ट नाम के प्रिक्वल्स भी बनें Dream Catcher साल 2003 में आई इस फिल्म के बारे में शायद आपको पता नहीं होगा पर एलियन्स के बारे में बनी ये एक बहुत ही बहतरीन हॉरर फिल्म है छुटियां मनाने और कैंपिंग के लिए कुछ दोस्त एक छोटे से कस्बे की तरफ चले चाते हैं पर इसी छोटे कस्बे पर कुछ पर जीवी एलियन्स हमला कर देते हैं बहुत ही बहतरीन विजियोल एफेक्ट्स और सस्पेंस से भरी ये हॉरर फिल्म आपका मनोरंजन जरूर करेगी साल 1982 में आई ये फिल्म एक बहुत ही डरावनी फिल्म है इस फिल्म में एलियन्स की एक ऐसी प्रजाती दिखाई गई है जो किसी भी जीवित प्रानी का भेश ले सकती है पर इन एलियन्स की स्पेश शेप गलती से अंटार्टिका की बरफिली पहाडियों में क्रैश लैंड हो जाती है और वो शीतनी द्रा में चले जाते हैं और जब अंटार्टिका में काम कर रहे कुछ वैज्यानिकों का समुह इन एलियन्स की खोच करता है तो एक एक करके वो उन्हें अपना शिकार बनाने लगते हैं इस फिल्म में विचलित कर देने वाले कई डरावने दुश्य हैं जो आपको परेशान कर देंगे होरर फिल्म होने के साथ साथ ये फिल्म बहुत ही अच्छी सस्पेंस ठ्रिलर है जो आखरी सीन तक आपको सोचने पर मजबूर कर देगी और साल 2011 में इस फिल्म का एक प्रिक्वल भी आ चुका है दोस्तों तो ये थी एलियन्स के बारे में बनी कुछ डरावनी फिल्में अगर इस वीडियो को कम से कम 2000 लाइक्स मिलते हैं तो इसी तरह की कुछ और फिल्में ढूंड कर मैं इस वीडियो का पार्ट 2 जरूर बनाऊंगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ही से फेस्बुक और वाट्सेप पर जरूर शेयर करें और अगर आपको इस तरह के वीडियो पसंद आते हैं तो इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें